नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कर्क राशि का सितंबर 2020 का राशिफल। मेरा ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। जैसे आपके सम्मुख ये कर्क राशि की कुंडली है, देखिए जहाँ पर चंद्रमा लिखा है वहाँ पर चार नंबर का अंक लिखा है। अगर ऐसी सेम पोजीशन आपकी जन्म कुंडली में भी है कि जहाँ चंद्रमा लिखा है वहाँ पर चार नंबर का अंक लिखा हुआ है, तो ऐसी स्थिति में आपकी जो राशि बनती है वो कर्क राशि बनती है। और आप ये वीडियो देखकर लाभ उठा सकते हैं। सबसे पहले हम कर्क राशि का सितंबर माह का ग्रह गोचर देखें। देवगुरु बृहस्पति धनु राशि में विद्यमान है वक्री अवस्था में 17 सितंबर तक, और 17 सितंबर के बाद गुरु मार्गी हो जाएंगे। शनि महाराज वक्री अवस्था में विद्यमान है सप्तम भाव में, और माह के अंत में शनि महाराज मार्गी हो जाएंगे। दशमेश मंगल स्वराशि के रहेंगे पूरे महीने में मेष राशि में, और एकादश भाव में तेईस सितंबर को राहु आ जाएंगे, क्योंकि जब माह का आरंभ होगा तो द्वादश भाव में मिथुन राशि के राहु होंगे और आपके छठे भाव में धनु राशि के केतु होंगे। राहु और केतु जो ऐसे ग्रह हैं जो वक्री हैं, जब राशि बदलते हैं तो पीछे की तरफ चलते हैं, तो ऐसा ही होगा कि धनु की राशि के जो केतु हैं वो तो तेईस सितंबर के बाद वृश्चिक राशि में आ जाएंगे, और जब मिथुन राशि के राहु हैं वो अपने पीछे वृषभ राशि में एकादश भाव में आ जाएंगे। और माह के आरंभ में आपके लाभेश शुक्र जो है कर्क राशि में होंगे, और माह के आरंभ में सिंह राशि में धनेश सूर्य की, की बुध के संग युति होगी, और 15-16 सितंबर के बाद सूर्य जो है कन्या राशि में आ जाएंगे और उनकी बुध के संग युति होगी। माह के अंत में बुध जो है तुला राशि के आपके चतुर्थ भाव में होंगे। तो ये तो है ग्रह गोचर कन्या राशि कर्क राशि के जातकों का। कर्क राशि के जातकों के लिए सितंबर के माह में क्या है ये देखने के लिए सबसे पहले हम देखें कि कुछ डेवलपमेंट होने वाली है सितंबर के माह में। सबसे पहले 17 सितंबर को देवगुरु बृहस्पति जो है वो मार्गी होंगे। अभी तक देवगुरु बृहस्पति मई से जो है वक्री चल रहे थे, वो 17 सितंबर को मार्गी हो जाएंगे। देवगुरु के मार्गी होने से उनकी शुभता कम होगी। रीजन क्या है कि अभी तक गुरु मार्गी होकर पंचम भाव से फल दे रहे थे और पंचम भाव से गुरु की दृष्टि भाग्य भाव पर थी, यानी भाग्येश गुरु अपने ही भाव को देख रहे थे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, गुरु की दोवीं दृष्टि अपने भाग्य भाव पर थी। लेकिन अब गुरु जो है छठे भाव का फल देंगे और गुरु की दृष्टि जो है लगन से भी हट जाएगी जो पंचम से आती है, एक दो तीन चार पाँच, तो गुरु की शुभता कम हो जाएगी। शनि महाराज जो आपके सप्तमेश हैं वो वक्री चल रहे थे, उनके वक्री चलने से सप्तमेश जो है छठे भाव का फल दे रहे थे, जिसके कारण दाम्पत्य जीवन में कुछ प्रॉब्लम आ रही थी। लेकिन अब सप्तमेश जो है वो हट जाएंगे छठे भाव से और केवल सप्तमेश सप्तम भाव का फल देंगे, तो वो दाम्पत्य जीवन के लिए पॉजिटिव है।
एक बात ये हो रही है कि तेईस सितंबर को आपका जो द्वादश और छठा भाव राहु केतु के अक्ष से था वो हट जाएगा। अब आपका पंचम और एकादश भाव राहु केतु के अक्ष में आ जाएगा। एकादश भाव में वृषभ राशि के राहु आ जाएंगे और पंचम भाव में वृश्चिक राशि के केतु आ जाएंगे। एकादश भाव में पापी ग्रह हमेशा अच्छा फल देते हैं, तो राहु के आने से आपको धन का लाभ होगा और राहु आपके कई रुके हुए कामों को पूरा करेंगे, चाहे आप जॉब में हैं चाहे व्यापार में हैं। लेकिन इसके साथ ही क्योंकि पंचम भाव राहु केतु के अक्ष में आ गया तो आपको संतान से जुड़ी कोई चिंता परेशान कर सकती है और साथ ही साथ आपके प्रेम संबंधों में किसी प्रकार का भ्रम या तनाव पैदा हो सकता है। तो ये इस माह डेवलपमेंट हो रही है सितंबर के माह में। अब हम देखें कि सितंबर का माह कर्क राशि के जातकों के लिए कैसा है। मैंने लिखा है कि 15 सितंबर के बाद काम की परिस्थिति और अधिक बेहतर होगी। काम की परिस्थिति अभी भी बुरी नहीं है, क्योंकि अगर आप देखें तो माह के आरंभ में दशमेश मंगल स्वराशि के बैठे हैं। दशमेश मंगल स्वराशि के बैठ के पंचम भाव पर अपनी दृष्टि डाल रहे हैं और पंचमेश जो है दशमस्त हो रखा है। साथ ही माह के आरंभ में भाग्येश गुरु की दृष्टि भी दशमेश मंगल पर होगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच। लेकिन 15 सितंबर के बाद स्थिति और इसलिए बेहतर होगी कि 15 सितंबर के बाद सूर्य जो है वो तीसरे भाव में आ जाएंगे। सूर्य जो है तीन, छः, दस, ग्यारह का अच्छा फल देते हैं, तो सूर्य का तीसरे भाव में आना आपके लिए बहुत शुभ साबित होगा। इसलिए मैंने लिखा है कि 15 सितंबर के बाद काम की परिस्थितियां कर्क राशि के जातकों के लिए और अधिक बेहतर होंगी। दशमेश मंगल स्वराशि के रहेंगे, दशम भाव पर गुरु की दृष्टि है जो पूरे महीने भर रहेगी और सूर्य का तीसरे भाव में होने होना इस बात का संकेत है कि काम को आगे बढ़ाने का समय है। तो अगर आप कर्क राशि के जातक हैं और सितंबर माह में कुछ प्लान कर रहे थे तो उस काम को आप 15 सितंबर के बाद कर सकते हैं। अगर आपको जॉब की तलाश थी तो आपको जॉब भी मिल सकती है, बशर्ते आपकी दशाएं अनुकूल हो, जैसे दशाएं आपकी दशमेश मंगल की, लाभेश शुक्र की, धनेश सूर्य की या भाग्येश गुरु की हुई, तो ऐसी दशा में आपको जॉब मिल सकती है। लेकिन हाँ, आप अगर इस समय जॉब में हैं तो जॉब बदलने के लिए समय उपयुक्त नहीं है, इस समय आप जॉब ना बदलें। और अगर आप इस समय व्यापार करते हैं तो व्यापार अगर आपका प्रॉपर्टी से जुड़ा है, लोहे का काम है, इंजीनियर का, इंजीनियरिंग का सामान है, इलेक्ट्रॉनिक गुड्स का सामान है, छोटे छोटे इलेक्ट्रिकल पार्ट्स वगैरह का सामान है, तो इस तरह के व्यापार के लिए, ऐसे व्यापार जिसमें आग का इस्तेमाल होता है, लोहे का इस्तेमाल होता है, तो ऐसे व्यापार के लिए ये एक समय जो है लाभ का समय है, क्योंकि मंगल स्वराशि के विद्यमान है। तो वो लोग जो प्रॉपर्टी के बड़े बड़े सौदे करते हैं, प्रॉपर्टी डीलर है, उनके लिए लाभ का समय है। अगर हम धन की बात करें तो कर्क राशि के जातकों के लिए धन की स्थिति कैसी है, तो माह के आरंभ में 15 सितंबर तक धनेश सूर्य स्वराशि के रहेंगे और उनके ऊपर धन के कारक गुरु की दृष्टि रहेगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, गुरु धन के कारक गुरु की नौवीं दृष्टि रहेगी, यानी भाग्येश गुरु की दृष्टि धनेश सूर्य पर होगी, जो धन के लिए शुभ संकेत है। और साथ ही कुंडली इस बात का संकेत दे रही है कि 15 सितंबर के बाद ग्रहों की स्थिति इस तरीके से बनेगी कि अगर आपको कोई उलझन या कठिनाई चल रही थी तो उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा।
कर्क राशि के जातकों की सितंबर के माह में कई तरह की यात्राएँ हो सकती हैं और यात्राएँ उनके काम में सहायक होंगी। ऐसे लोग जो दूरसंचार से, मीडिया से, पत्रकारिता से, मार्केटिंग से, टूर एंड ट्रैवलिंग से जुड़े हैं, उनके लिए अच्छा समय है क्योंकि तीसरे भाव में बुध का, बुध चलेंगे। बुध जो है हमारे दूर संचार के, यात्राओं के, पत्रकारिता के, इन सब चीज़ों के कारक हैं। तो ऐसे लोग जो ऐसे व्यवसाय में जो घूमने फिरने का या ऐसी जॉब में है जिनमें घूमने फिरने का काम है, यानी एक जगह बैठते नहीं है, उनकी मोबिलिटी होती रहती है, यात्राओं के द्वारा उनका काम चलता है, तो उनके लिए समय बहुत बढ़िया है। परिवार में किसी तरह का मांगलिक कार्य हो सकता है और आप जो है इस माह सुख सुविधा के साधनों में खर्चा करेंगे, इस प्रकार आपके घर में सुख सुविधा के साधनों में वृद्धि होगी। आप कर्क राशि के जातक हैं और लंबे समय से अगर प्रॉपर्टी में निवेश करने का विचार कर रहे थे तो इस समय प्रॉपर्टी में निवेश करने के लिए समय सही है। जैसे मैंने बताया, आपका पंचम और एकादश भाव राहु केतु के में आ जाएगा तो प्रेम संबंध में किसी प्रकार की उलझन हो सकती है और साथ ही संतान से जुड़ी कोई चिंता आपको परेशान कर सकती है। पर ज़्यादा परेशान मत होइएगा क्योंकि पंचमेश अपने ही भाव को देख रहा है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। अगर संतान से जुड़ी कोई चिंता आती भी है तो उसका निराकरण हो जाएगा, तो ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि पंचम भाव तेईस सितंबर से राहु केतु के अक्ष में आ जाएगा, जो धन के लिए तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अच्छा, कुटुंब से जुड़े मामलों में आपको सावधानी है बरतनी है क्योंकि माह के आरंभ में जो है एक तो द्वादश बुध कुटुंब में होगा और सूर्य जो है परिवार में किसी प्रकार का मानसिक तनाव और टेंशन लाते हैं। माह के आरंभ में सूर्य क्योंकि दूसरे घर में होगा और द्वादश बुध से युति होगी, इसलिए सरकार से जुड़े कामों में सावधानी रखें। अगर आप सरकारी नौकरी में हैं या आपको सरकारी ऑफिसों में कोई काम पड़ता है तो उस काम में सावधानी रखें। 15 सितंबर तक उस काम में किसी प्रकार की विघ्न बाधा आ सकती है। अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखिए। अगर आपको कोई पेट संबंधी रोग है, क्योंकि पेट के भाव पर, पंचम भाव पर मंगल की दृष्टि है और पंचम के भाव पर 23 सितंबर से केतु भी आ जाएगा, तो ये पापी ग्रह जब पंचम भाव पर आते हैं तो पेट संबंधी प्रॉब्लम देते हैं, पेट में दर्द होता है, एसिडिटी वगैरह बनती है, तो इसका ध्यान रखिए। आपको नेत्रों का रोग है क्योंकि राहु आ जाएगा द्वादश में और द्वितीय भाव में सूर्य और बुध रहेंगे, आंखों में किसी प्रकार का रोग है, मोबाइल का इस्तेमाल करें या, या आप लैपटॉप का इस्तेमाल करें या कंप्यूटर का इस्तेमाल करें, आंखों को बार बार ठंडे पानी से, साफ पानी से धोते रहें, लगातार स्क्रीन को नहीं देखें, लगातार स्क्रीन पे देखने से आंखों का पानी सूख जाता है जिससे प्रॉब्लम आती है। और अगर आप हृदय रोगी हैं तो विशेष रूप से ध्यान रखें क्योंकि मंगल की दृष्टि, मंगल की दृष्टि आपके चौथे भाव पर है जिससे हृदय का विचार करते हैं, साथ ही शनि की दृष्टि भी चौथे भाव पर है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, शनि और मंगल पापी ग्रह हैं, इसलिए अगर आप ब्लड प्रेशर वगैरह के पेशेंट हैं तो सावधानी, सावधान रखें, अपने हृदय को लेकर किसी प्रकार की लापरवाही ना बरतें क्योंकि गुरु जैसा ग्रह जब छठे भाव में आता है तो भी, वो भी बीमारियों को बढ़ाता ही है।
अब हम देखते हैं कि कर्क राशि के जातकों के लिए जैसे मैंने कैप्शन दिया है कि काम बनने का समय है 15 सितंबर के बाद, तो अगर वो कोई काम करने का विचार करते हैं तो उनके लिए सितंबर के माह में शुभ तिथियां कौन सी हैं? जब चंद्रमा उनका कर्क का, कन्या का, धनु का, मकर का, मेष का या वृषभ का होगा तो चंद्रमा पॉजिटिव होगा और इन दिनों में अगर वो काम करने का विचार करते हैं तो निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। वो शुभ तिथियां नोट कीजिए, छः व सात सितंबर, आठ व नौ सितंबर, दस व तेरह सितंबर, चौदह व पंद्रह सितंबर, अठारह व उन्नीस सितंबर, चौबीस व पच्चीस सितंबर, छब्बीस व सत्ताईस सितंबर वो शुभ तिथियां हैं जब चंद्रमा पॉजिटिव होगा। तो आप अगर कोई काम करते हैं, कहीं जॉब ज्वाइन करते हैं, कोई एग्रीमेंट करते हैं, कोई सौदा करते हैं, तो इन तिथियों का ध्यान रखिए। अब मैं आपको अशुभ तिथियां बता रही हूँ जब चंद्रमा आपका चौथा, आठवां, बारहवां होगा, यानी चंद्रमा जब तुला का, कुंभ का या मिथुन का होगा तो याद रखिए अगर आप कर्क राशि के जातक हैं तो चंद्रमा जब भी तुला का, कुंभ का या मिथुन का होता है वो चंद्रमा आपके लिए नेगेटिव होता है, तो भूल कर भी उन तिथियों पे कोई महत्वपूर्ण काम का विचार ना करें। आप सितंबर माह में अशुभ तिथियां नोट कीजिए, एक व दो सितंबर, तीन व ग्यारह सितंबर, बारह व बीस सितंबर, इक्कीस व अट्ठाईस सितंबर, उनतीस व तीस सितंबर। तो दर्शकों, ये था कर्क राशि का सितंबर माह का राशिफल। मैंने जैसे बताया कि माह के आरंभ में तो थोड़ा सा आपको लगेगा कि काम चल रहा है हमारा, लेकिन 15 सितंबर के बाद काम की परिस्थितियां आपके लिए बहुत बहुत बेहतरीन हो जाएंगी और 23 सितंबर के बाद जब राहु आपके एकादश भाव में आ जाएगा तो आपके लिए धन के नए नए रास्ते खोलेगा। तो 15 सितंबर के बाद आप मान सकते हैं कि अगर आप सितंबर के माह में कोई काम करने का प्लान कर रहे हैं तो 15 सितंबर के बाद उस काम होने होने की पूरी आशा है और आपकी अगर दशाएं भी अनुकूल हैं और आप जॉब की तलाश में हैं तो आपको जॉब भी मिल सकती है। तो दर्शकों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा नीचे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। आपके कमेंट्स का मुझे इंतजार रहता है और आपके कमेंट्स पढ़कर मुझे हौसला मिलता है और अपनी गलती का पता चलता है। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।